ABPS NEWS.
नमस्कार भाइयों बहनों, देवियों सज्जनों, मैं जितेंद्र चौधरी ABPS NEWS के खास कार्यक्रम सेहत की बात डॉक्टर के साथ में आपका स्वागत करता हूं। आज के कार्यक्रम में हमारे साथ मौजूद हैं डीएमआर के director chief neurologist doctor Manjesh Rathi ji. सबसे पहले तो हम डॉक्टर मन्जेश राठी जी का अपने दर्शकों की तरफ से और ABPS NEWS की टीम की तरफ से उनका स्वागत करना चाहेंगे।
धन्यवाद।
साथियों, आज हम एक ऐसी बीमारी पर डॉक्टर मन्जेश राठी जी से चर्चा करने जा रहे हैं जिस बीमारी की वजह से भारत में प्रतिदिन 1900 लोगों की जानें जा रही हैं। जी हां, आपने सही सुना, 1900 लोग इस बीमारी की वजह से अपनी जान से हाथ धो रहे हैं। यह बीमारी एक बड़ी बीमारी है जिसने वर्तमान में युवाओं को भी अपनी गिरफ्त में लेना शुरू कर दिया है। आज हम चर्चा करेंगे पैरालाइसिस पर, जिसको हम लकवा भी कहते हैं। डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो हम जानना चाहेंगे कि आखिर ये पैरालाइसिस, जिसको हम लकवा भी कहते हैं, ये किस तरह की बीमारी है?
देखिए, लकवा, पैरालिसिस और हम लोग की लैंग्वेज में, मेडिकल लैंग्वेज में इसको स्ट्रोक कहेंगे। इसमें एक बीमारी होती है, इसमें दिमाग की नस या तो बंद हो जाती है जिसको हम इस्कीमिक अटैक कहते हैं, या फिर कोई नस फट जाती है जिसको हम ब्रेन हेमरेज कहते हैं। तो इसमें जिस पर्टिकुलर पार्ट का ब्रेन का रिप्रेजेंटेशन होता है, ब्रेन में पार्ट होते हैं कि जो लेफ्ट साइड वाला पार्ट अगर डैमेज है तो राइट साइड वाली बॉडी पैरालाइज हो जाती है, राइट में अगर प्रॉब्लम है तो लेफ्ट साइड वाली बॉडी पैरालाइज हो जाती है। इसमें डिफरेंट डिफरेंट रिस्क फैक्टर्स होते हैं जो आज देखने को मोस्ट कॉमन रिस्क फैक्टर्स मिल रहे हैं। एक तो हाइपरटेंशन कम उम्र में आ गया है, ब्लड प्रेशर, एक डायबिटीज़ बहुत कम उम्र में आ गई है, प्लस में कोलेस्ट्रॉल की मात्रा और लिपिड्स की मात्रा ब्लड में ज़्यादा रहने लगी है। ये सब लाइफस्टाइल डिसऑर्डर्स जिनको हम कहते हैं, इसमें आपका ब्रेन के डिसऑर्डर्स और अदर वस्कुलर डिसऑर्डर्स काफ़ी कॉमन है। फिर आज जो गहरी चिंता का विषय आजकल हमारे सामने आ गया है, जो युवाओं में मिल रहा है, नशे का जो सेवन है वो बहुत ज़्यादा हो गया है। जैसे कि हमारे पेशेंट्स को देखें, अगर मेरे पास पेशेंट्स पैरालिसिस के आ रहे हैं, उसमें से करीबन 30 से 40% पेशेंट ऐसे होते हैं जो कोई नशा करते हैं, तो अल्कोहल का नशा है, या सिगरेट स्मोकिंग करते हैं, या हुक्का पीते हैं, या तंबाकू चबाते हैं, उन सब का सेवन करते हैं। अन्य ड्रग्स का भी सेवन करते हैं, जैसे कि कोकेन है, बाकी और ड्रग्स जो कि समाज में फैली हुई हैं, उनसे ये पैरालिसिस के चांस यंग जनरेशन में, जो 45 साल से कम उम्र की जनरेशन है, उसमें काफ़ी हद तक बढ़ रहे हैं। और ये हमारे लिए चिंता का विषय इसलिए है क्योंकि 45 साल से कम की जो पॉपुलेशन होती है वो हमारे लिए कमाने वाली पॉपुलेशन है, प्रोडक्टिव पॉपुलेशन है, जो कमा के अपने बच्चों का पेट भरती है, जो अपने खुद का फैमिली को रन करती है, अपने बूढ़े माँ बाप का ध्यान रखती है और अपने बच्चों का फ्यूचर बनाती है। तो ये जो पैरालिसिस जो ओल्ड एज में तो प्रॉब्लमेटिक है ही, क्योंकि ये अकेली बीमारी है जिसमें डिसेबिलिटी बहुत लंबे टाइम तक रहती है। एक बार आपको पैरालिसिस हो गया तो लंबे टाइम तक आप हाथ पैर नहीं चला पाते, आप दूसरे पे निर्भर रहते हैं, आप कमा नहीं पाते, आप फिजिकली एक्टिव नहीं रह पाते। तो ये एक काफ़ी गहरी चिंता का विषय है। और इस पैरालिसिस में जो लेस देन 45 में है वो ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक है, जैसे कि मैंने बताया कि उससे तीन जनरेशन अफेक्ट होती है।
क्या लक्षण ऐसे रोगी में पाए जाते हैं जिनकी बढ़ने की संभावना से इस रोग में बढ़ने की, इस रोग के बढ़ने की संभावना बढ़ जाती है?
देखिए, सबसे जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो हमें देखने को मिलती हैं, सपोज अगर पेशेंट पैरालिसिस का है, पैरालिसिस से पहले उसको छोटे-छोटे पैरालिसिस अटैक आते हैं जिसको हम मेरी लैंग्वेज में टी आई ए कहते हैं, ट्रांजिएंट इस्कीमिक अटैक्स। उसमें क्या होता है कि कुछ पेशेंट्स को पहले से पैरालिसिस होने से पहले से एक कभी किसी हाथ का हल्का सा कमज़ोर हो जाना जो कि दो तीन मिनट में ठीक हो जाता है या दो घंटे में ठीक हो जाता है, किसी एक आंख की रोशनी चले जाना कुछ दो एक दो मिनट के लिए, तो ये सब लक्षण कुछ थोड़ी देर के लिए चक्कर आ जाना फिर ठीक हो जाना, जबान में लड़खड़ाहट आ जाना, ठीक है, चलते चलते कदम में लड़खड़ाहट आ जाना जो कि थोड़ी देर में ठीक हो जाता है। इसको हम कमजोरी ना माने, इसको हम ये ना माने कि हाँ ये एक नॉर्मल कमजोरी है, इसका जो संबंध है वो नसों से है। ये छोटे पैरालिसिस होते हैं क्योंकि जब ब्लड वेसल होती है, जब उसका ब्लॉकेज 100% हो जाता है तो कंप्लीट पैरालिसिस होता है। अगर उसका ब्लॉकेज कम होता है, लेस देन 100% रहता है, तो इस तरह के छोटे-छोटे पैरालिसिस हो जाते हैं, छोटे-छोटे क्लॉट्स ब्रेन में बन जाते हैं जिसको हम लैकुनर इन्फार्क्ट्स कहते हैं, उसमें इस तरह की प्रॉब्लम आती है। तो इनको हमें, हम लोग पैरालिसिस होने के बाद तो ट्रीटमेंट जो है संभव है ही है। पैरालिसिस में अगर पेशेंट विद इन तीन घंटे या साढ़े चार घंटे में पैरालिसिस सेंटर पर आ जाता है, हॉस्पिटल में आ जाता है, तो हमारे पास क्लॉट डिजॉल्विंग इंजेक्शन हैं, उपलब्ध हैं, जिससे हम उसको ठीक कर सकते हैं। तो एक तो पैरालाइज होने से पहले अगर इन चीज़ों को हम पहले पकड़ लें, भाई अगर हमने ट्रांजिएंट इस्कीमिक अटैक को पहले पकड़ लिया तो हम फ्यूचर में होने वाले पैरालिसिस को काफ़ी हद तक कम कर सकते हैं। तो हमारा मेन जो आ, समाज सोसाइटी के लिए जो संदेश है वो यही है कि हम जो ये ट्रांजिएंट इस्कीमिक अटैक्स हैं इनको पहले पकड़ लें और इनको लापरवाही से ना लें। कभी भी इस तरह के अटैक्स होते हैं, माना आधे हाथ पैर में सुनपन हो जाना, आधे हाथ पैर में कमजोरी आ जाना, आँख की एक आँख की रोशनी कम हो जाना, आपको एकदम थोड़ा चक्कर आ जाना, जबान में लड़खड़ाहट आ जाना, चलने में लड़खड़ाहट आ जाना, जो कि थोड़ी देर में एक दो घंटे में ठीक हो जाती है। इसका मतलब थोड़ा मोटा क्लॉट आना शुरू हो गया है। और आने वाले टाइम में अगर 100 लोगों में ये प्रॉब्लम होती है तो 100 में से 70% में विद इन वन ईयर पैरालिसिस के चांस बहुत ज़्यादा रहते हैं। तो एक तो हमें इसको पकड़ना है ताकि हम उसको मेजर बड़े पैरालिसिस से बचा सकें। दूसरा जो समाज में जो लाइफस्टाइल डिसऑर्डर बढ़ रहे हैं, लाइफस्टाइल डिसऑर्डर पे बड़ा ध्यान रखना है। क्यों? आज देखिए डायबिटीज़ एक ज़माने में 50 साल, 60 साल, 70 साल में हुआ करती थी, आज हम 30 साल में डायबिटीज़ देख रहे हैं, 25 साल में डायबिटीज़ देख रहे हैं। और संसार में डायबिटीज़ का जो घर है, जो पूरा हिंदुस्तान को कहेंगे, क्योंकि आने वाले टाइम में एक्सपेक्टेड है कि हर 10 लोगों में से एक आदमी डायबिटिक होने वाला है। क्योंकि हमारा जो लाइफस्टाइल है, खाने पीने का तरीका है, स्ट्रेस है, वो ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक है। दूसरा, जो मेरे जितने पेशेंट पैरालिसिस के हैं, स्पेशली मैं स्टडी कर रहा हूँ स्ट्रोक इन यंग, कम उम्र के पैरालिसिस के पेशेंट में मेरा एक रिसर्च प्रोग्राम चल रहा है, उसमें देखा गया है एक तो लाइफस्टाइल इंपॉर्टेंट है, दूसरा जो आपका सेवन करना, अल्कोहल का सेवन करना, आपका बाकी जो स्मोकर्स बहुत ज़्यादा काफ़ी बढ़ गए हैं इसमें। फिर जो बाकी नशे भी काफ़ी कॉमन समाज में हो गए हैं जो पहले देखने को नहीं मिलते थे। मैं पिछले विगत 2008 से पेशेंट देख रहा हूँ न्यूरोलॉजी के, तो 2008 में मुझे यहाँ पे नशे के पेशेंट्स नहीं मिलते थे, खाली सिगरेट और अल्कोहल के मिलते थे। बट आज और भी तरह के नशे, चरस है, गांजा है, इस तरह की बहुत सारी चीज़ें मिलने लगी हैं, जो कि हम उनसे पेशेंट को एजुकेट करके, समाज में एजुकेशन फैला के उनसे बचाव कर सकते हैं। तो इन सब चीज़ों पर हमें ध्यान देना होगा। प्लस हमने जो फैमिली साइज़ का बड़ा इंपॉर्टेंस है, जैसे मैं देखने को मिल रहा है जितने मेरे यंग पेशेंट हैं पैरालिसिस के, मोस्टली सिंगल फैमिलीज में रह रहे हैं, हस्बैंड वाइफ बच्चे, तो दोनों ही टेंशन में रहते हैं, दोनों को कमाना है, दोनों ही लाइफ की स्ट्रेस में रहते हैं। तो ऐसे पेशेंट में मैंने देखा है कि जो पैरालिसिस है यंग जनरेशन में बढ़ता जा रहा है। तो हमें अपनी फैमिली वैल्यूज़ को बढ़ाना पड़ेगा, थोड़ा फैमिली साइज को अप्रोप्रिएट रखना पड़ेगा ताकि हम अकेला ना फील करें, मेंटली इनसिक्योर ना फील करें, सोशली इनसिक्योर ना फील करें, फाइनेंशियली इनसिक्योर ना फील करें। एक बड़े परिवार में सब लोग रहते हैं, बच्चे पढ़ते हैं, तो एक मानसिक तनाव रहता है कि मेरा बच्चा कैसे पढ़ेगा, भाई जैसे मेरे भाई के बच्चे पढ़ रहे हैं, बाकी बच्चे घर में पढ़ रहे हैं, सब पढ़ लेंगे उस तरीके से। तो जो फैमिली साइज कम होता जा रहा है उसके नुकसान देखने को मिल रहे हैं। पहले हम बड़े खुश होते थे कि भाई हमें इंटरफेरेंस नहीं हो रहा, हम शांति से रह रहे हैं, लेकिन वैसा नहीं है। जो सिंगल फैमिलीज हैं उसमें इस तरह के डिसऑर्डर्स बहुत बढ़ रहे हैं, लाइफस्टाइल डिसऑर्डर्स बहुत ज़्यादा बढ़ते जा रहे हैं, उनमें साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर्स बढ़ते जा रहे हैं, स्ट्रेस का लेवल बढ़ता जा रहा है। तो हमें इन सब चीज़ों को ध्यान रखना है। और बाकी अगर पैरालाइज हो जाए, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है चार से साढ़े चार घंटे में आप अपने नियरेस्ट जो न्यूरोलॉजी सेंटर है वहाँ पहुँचें और अपने क्लॉट डिजॉल्विंग इंजेक्शंस लगवा लें ताकि आगे फ्यूचर में पैरालिसिस ना हो।
डॉक्टर साहब, क्या इस बीमारी का उम्र से भी कोई ताल्लुक है? क्या कुछ खास उम्र वालों को ये बीमारी ज्यादा पाई जाती है?
जी देखिए, मैंने जैसे बताया आपको कि ये बेसिकली एज एक नॉन मॉडिफाइबल रिस्क फैक्टर है। जैसे हम एजेड होते हैं, हमारी आर्टरीज में क्लॉट जमने की क्षमता बजाय कि जवान आदमी की ज़्यादा हो जाती है। तो पहले ये एवरेज एज ग्रुप था 60 साल, 50 से 60 साल के बीच था, लेकिन अब जो चिंता का विषय जो बताया मैंने, 45 साल से कम उम्र में बहुत लोग हो रहा है। मैं जो पेशेंट अगर हज़ार पेशेंट देख रहा हूँ पैरालिसिस के, हज़ार में से करीबन 45 पेशेंट जो है यंग जनरेशन के हैं, 45 साल से कम के हैं, और उसमें भी 30 से 40 साल बड़ा ज़्यादा इफेक्ट हो रहा है। तो ये एक बहुत चिंता का विषय है। और इसमें जो मेनली है रिस्क फैक्टर यही है आपके जो मेटाबॉलिक जो डिजीज़ हैं बढ़ रही हैं। मेटाबॉलिक डिजीज़ में मैं कहना चाहूँगा जैसे कि मोटापा बढ़ रहा है, जैसे कि आपका डायबिटीज़ का एज कम हो गई है, हाइपरटेंशन की एज कम हो गई है, कोलेस्ट्रॉल एंड ट्राइग्लिसराइड बहुत कम एज में ज़्यादा हो रहा है, और हमने एक्सरसाइज करना, वॉक करना छोड़ दिया है। हम लोग जो फिजिकल एक्टिविटी काफ़ी हद तक कर्टेल हो गई है, क्योंकि शायद हम पूरे दिन में सुबह से लेट तक रात तक अपनी रोजी रोटी की चिंता में इतने व्यस्त रहते हैं कि जो नॉर्मल लाइफस्टाइल जो आदमी का होना चाहिए उससे हम काफ़ी दूर हो गए हैं। तो पहले जो एवरेज लाइफ थी वो 50 से 60 साल थी, आज लेकिन वो 40-45 पे आ गई है। अब काफ़ी कॉमन हो गया है क्योंकि 45% पेशेंट 45 की एज में हो जा रहे हैं, तो एक ये इंपॉर्टेंट विषय है।
लकवा पैरालिसिस क्या एक वंशानुगत बीमारी है डॉक्टर साहब?
मोस्ट ऑफ द केसेस में लकवा या पैरालिसिस वंशानुगत नहीं होती है, लेकिन कुछ मेटाबॉलिक डिसऑर्डर होते हैं जो वंशानुगत होते हैं। जैसे डायबिटीज़ कुछ फैमिलीज में चलती है, तो जिनको डायबिटीज़ होती है उनको पैरालिसिस होने का चांस ढाई से तीन गुना ज़्यादा होता है नॉर्मल पॉपुलेशन के जिनमें ये डायबिटीज़ नहीं है। तो उस तरीके से अगर हम कैलकुलेशन करें तो वंशानुगत हो सकती है, क्योंकि जो इसके रिस्क फैक्टर हैं जो लकवे के लिए आ, हम लोगों को जो कॉम्बिनेशन आती हैं, जैसे डायबिटीज़ है, ब्लड प्रेशर है, लाइफस्टाइल डिसऑर्डर्स हैं, ये पारिवारिक होते हैं बहुत से लोगों में। जैसे हाइपर कोलेस्ट्रोलेमिया है, हाई कोलेस्ट्रॉल भी कई बार पारिवारिक होता है। तो ये सारे केसेस में नहीं होता, बट 10 से 15% केसेस में ऐसा पारिवारिक हो सकता है, क्योंकि उनमें जेनेटिक्स में जैसे डायबिटीज़ बहुत कॉमन हो गई है, उनके उनके घर में हाइपरटेंशन बहुत कॉमन हो गए हैं, तो हो सकता है, but majority of the cases में वंशानुगत नहीं होता है, जेनेटिक नहीं होता है ये।
क्या इस बीमारी में रोगी को दर्द का भी महसूस होता है?
नहीं, देखिए, जितने भी इसको बोलते हैं C V A, cerebrovascular accidents, ये ऐसी बीमारी है जिसमें एकदम से आदमी को प्रॉब्लम होती है। बैठा हुआ आदमी है, सोया हुआ आदमी है, एकदम देखता है मेरा हाथ पैर नहीं चल रहा है। तो जब पैरालिसिस होता है तब उसको कोई पेन नहीं होता है, लेकिन हाँ, जब पैरालिसिस हो जाता है तो उस तरफ की मांसपेशियां बहुत टाइट हो जाती हैं। टाइट होने के कारण में जब लंबे टाइम में पेशेंट चलता है, दस दिन पंद्रह दिन बाद में वो इतनी टाइट हो जाती हैं, जब उसकी मूवमेंट कराते हैं, हम एक्सरसाइज कराते हैं, तो उसको बहुत स्टिफ पेन होता है, उसको हम स्पास्टिसिटी कहते हैं। तो उसके लिए हमारे पास डिफरेंट ड्रग्स अवेलेबल हैं जो कि हम लोग यूज कर सकते हैं।
पैरालिसिस जिसको मेडिकल लाइन में स्ट्रोक भी बोला जाता है, इसमें टीआईए शब्द का इस्तेमाल ज्यादा किया जाता है, इस शब्द के बारे में आप विस्तार से बताइए।
टीआईए मतलब ट्रांजिएंट इस्कीमिक अटैक, अगर मैं सिंपल भाषा में कहूँ छोटा पैरालिसिस जो कि विद इन एक से दो घंटे में रिकवर कर जाता है। और मेरे हिसाब से कहूँ वार्निंग पैरालिसिस कहेंगे इसको, मतलब ये वार्निंग साइन है कि आने वाले टाइम में एक साल में या डेढ़ साल में पैरालिसिस होने के चांस जिस आदमी को टीआईए हो चुका है ज़्यादा है बजाय कि नॉर्मल पॉपुलेशन के। तो जिन लोगों को टीआईए हो गया, हमारा मेन मुद्दा इस प्रोग्राम का भी ये है जो हम रिसर्च प्रोग्राम चला रहे हैं, एक तो हमें पैरालिसिस को बचाना है, तो बचाने में सबसे कॉमन अटैक हम यहाँ कर सकते हैं। अगर हमने टीआईएज, जितने टीआईएज हैं सबको पकड़ लिया है, छोटे पैरालिसिस को पकड़ लिया है, तो फ्यूचर में पैरालिसिस के चांस बहुत कम हो जाएंगे। तो मतलब आप लोगों को भी ये है, मेरे भी ये है समाज के लिए कि हम लोग टीआईएस को बहुत जल्दी पकड़ लें ताकि मेजर पैरालिसिस से बच पाएं, क्योंकि एक बार पैरालिसिस होने के बाद में डिसेबिलिटी बहुत कॉमन है, आदमी दो साल पाँच साल दस साल तक बिस्तर पर रहता है, वो प्रोडक्टिव नहीं बचता है। तो टीआईए को बहुत इंपॉर्टेंट है, ट्रांजिएंट इस्कीमिक अटैक, छोटे पैरालिसिस जिसको हमें एकदम पकड़ लेना है, और अगर उसको पकड़ लिया तो मुझे लगता है 50 टू 60% वर्क आपका पूरा हो गया पैरालिसिस ट्रीटमेंट का, तो वो बहुत ज़रूरी है।
डॉक्टर साहब, इस बीमारी में शुरुआती लक्षण किस तरह के पाए जाते हैं ताकि मरीज रोगी इन शुरुआती लक्षणों को पहचान के उसका इलाज जल्द कर, शुरू करा सके?
देखिए, मेरा ये मानना है जैसे आजकल जो लाइफस्टाइल है, जैसे आदमी तीस साल का हो जाता है उसको कुछ बातों पे ध्यान रखना पड़ेगा। उनकी बातों पे जो ध्यान रखने का जो मेन मुद्दा है उसको देखना पड़ेगा कि डायबिटीज़ का चेकअप उसको रेगुलर कराते रहना पड़ेगा, ब्लड प्रेशर रेगुलर कराते रहना पड़ेगा, कोलेस्ट्रॉल की जांचें उसको रेगुलर कराते रहनी पड़ेंगी, और उसको अपना कम से कम एक से दो घंटे की वॉक रोज़ करनी पड़ेगी। ये तो चीज़ें हैं। अगर हम इसके रिस्क फैक्टर्स को, क्योंकि पैरालिसिस कोई एक बीमारी नहीं है, मल्टीपल रिस्क फैक्टर आके क्लॉट बनाते हैं दिमाग में या खून की नस फट जाती है, तो उसमें मल्टीपल रिस्क फैक्टर हैं। अगर हमने रिस्क फैक्टर को डायग्नोज कर लिया, उनसे हमने प्रिवेंशन कर लिया, तो काफ़ी हद तक हम पैरालिसिस से बच सकते हैं। पहली चीज़, जिसको इसको प्राइमरी प्रिवेंशन कहेंगे हम लोग। बाद में अगर किसी कारण से हमें ये प्रॉब्लम्स हो भी जा रही हैं, जिसमें टीआईए हो गया है, जैसे ट्रांजिएंट इस्कीमिक अटैक की हमने बात की है, अगर उसको भी हमने डायग्नोज कर लिया और टाइम से ट्रीट कर लिया तो भी सेवेंटी परसेंट बचत हो गई आपकी। लेकिन मोस्टली क्या करते हैं हम लोग, जो टीआईए को हम ये मान के चलते हैं कि हाँ ये छोटी कमजोरी आ गई है, उसमें हम कुछ नसों के इंजेक्शन लगवा लेते हैं मजबूती के और हम बढ़िया महसूस हो गए। तो उन इंजेक्शन से टीआईए ठीक नहीं होता। टीआईए तो अपने आप ही दो घंटे में ठीक होना होता है, क्योंकि वो पार्शियल पैरालिसिस है, तो उसको हमें पकड़ना है। तो जो मेरा एक्सपीरियंस है, अगर हम टीआईएस को पकड़ लें और लाइफस्टाइल में प्रिवेंशन में थोड़ा सा ध्यान दें, तो ये पैरालिसिस 70 टू 80 परसेंट तक काफ़ी हद तक प्रिवेंट की जा सकते हैं।
अच्छा डॉक्टर साहब, पैरालिसिस रोगी को ठीक होने के बाद क्या दोबारा संभावना बनी रहती है कि उसको दोबारा पैरालिसिस अटैक आ जाए?
बिल्कुल, देखिए हम एक टर्म होती है रिकरेंट रिकरेंट स्ट्रोक। तो रिकरेंट स्ट्रोक जो है, अगर 100 लोगों को स्ट्रोक हुआ है उसमें 8 से 10 परसेंट लोग ऐसे होते हैं जिनको दोबारा से पैरालिसिस होने के चांस रहते हैं। इसका मतलब उनमें वो जो रिस्क फैक्टर जिनके कारण उसको पहला पैरालिसिस हुआ वो आज भी मौजूद हैं, वो उनको ठीक नहीं कर पाया। जैसे कि आपने दवाई दी, उसने ब्लड प्रेशर की दवाई कुछ दिन खाई फिर छोड़ दी, फिर दोबारा पैरालिसिस हो गया। आपने कोलेस्ट्रॉल की दवाई दी, उसने 10 दिन खाई, 20 दिन खाई, 4 महीने खाई, फिर छोड़ दी। तो मोस्टली जो मेरे एक्सपीरियंस में जो रिकरेंट पैरालिसिस है वो उन लोगों में ज़्यादा है जो अपनी मेडिसिन को छोड़ देते हैं और जो अपने रिस्क फैक्टर को डायग्नोज होने के बाद में उन पर ध्यान नहीं देते हैं। वो एक बार पैरालिसिस हो गया मान लेते हैं कि मैं ठीक हो गया हूँ, दोबारा से वो ध्यान नहीं देते हैं अपने ऊपर में। तो अगर वो ध्यान दें तो ये जो 8 से 10 परसेंट रिकरेंट पैरालिसिस है इसको भी हम काफ़ी हद तक प्रिवेंट कर सकते हैं।
अच्छा डॉक्टर साहब, इसमें इस बीमारी में दवाई कब तक खानी होती है?
हाँ देखिए, इसमें मैंने बताया दो तरह के पैरालिसिस होते हैं। एक तो नस बंद हो जाती है जिसको हम इस्कीमिक स्ट्रोक कहते हैं, एक में नस फट जाती है जिसको हम ब्रेन हेमरेज स्ट्रोक कहते हैं। तो जो इस्कीमिक स्ट्रोक है उसमें खून पतला करने की जो दवाई है, एक जो गोली है वो आपको ज़िंदगी भर खानी है, लाइफ लॉन्ग खानी है, क्योंकि एक बार आपको पैरालिसिस हो गया, क्योंकि देखिए जो मैकेनिज्म पैरालिसिस का है, ब्रेन क्लॉट का, वही मैकेनिज्म हार्ट अटैक का है। दोनों की दवाइयां भी बिल्कुल सेम है, दोनों में ब्लड थिनर चलते हैं। तो इनकी दवाइयों को हमें लाइफ लॉन्ग खाना पड़ता है, हमें छोड़ना नहीं है एक दवाई एटलीस्ट, ताकि हम दोबारा से क्लॉटिंग ना हो। ऐसी brain haemorrhage mostly blood pressure high होने के कारण होता है, तो हमें उसकी दवाई को, ब्लड प्रेशर की दवाई को लगातार खाना है, उसको एकदम नहीं छोड़ना है, और हमें नमक और सॉल्ट वगैरह जो है रिस्ट्रिक्शंस पे ध्यान देना है, और भी जो रिस्क फैक्टर साथ में है उनको कम करना है। तो मेडिसिन आपको ऑलमोस्ट लाइफ लॉन्ग खानी पड़ती है, एक बार होने के बाद में हमें छोड़नी नहीं होती उसमें।
अच्छा डॉक्टर साहब, इसमें रोगी की डाइट कैसी होनी चाहिए?
देखिए मैंने जैसे बताया कि रिस्क फैक्टर है, सपोज कोई पैरालिसिस का पेशेंट है, उसको डायबिटीज़ है, तो डायबिटिक डाइट देनी पड़ेगी, उसमें हम उसको 1500 से 1600 किलो कैलोरी देंगे। उसमें हाई एनर्जी डाइट नहीं देनी है, जैसे कि डायबिटीज़ के लोगों में परहेज है। कोलेस्ट्रॉल अगर ज़्यादा है तो उसमें हमें चिकनाई नहीं खानी है, वॉक रोज़ करनी है, चलना फिरना रोज़ करना है। हाई ब्लड प्रेशर है तो नमक कम खाना है। तो हमें इन सब चीज़ों का परहेज करना पड़ेगा। अगर मोटा मोटी देखें अगर हम नमक थोड़ा कम खाएं, पानी प्रॉपर मात्रा में पिएं और थोड़ा सा हाई कैलोरी डाइट्स ना लें, नॉर्मल आदमी भी ना ले चालीस साल के बाद में, और एक से दो घंटे की वॉक करे, तो मुझे लगता है इससे परफेक्ट कोई सोल्यूशन नहीं है अपनी हेल्थ को ठीक करने का। अपने लाइफस्टाइल डिसऑर्डर्स जैसे कि आपका ब्रेन स्ट्रोक है, हार्ट अटैक है या और पेरिफेरल वास्कुलर डिजीज जो भी हैं, उनको प्रिवेंट करने का। तो हम बेसिक इन पे ध्यान दें, बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं है। मैं कहूँगा एक्सरसाइज में कुछ भी ना करें, आपको टाइम ना मिलता हो, एक से दो घंटा चल लें। जिन कामों में आप मोटरसाइकिल यूज़ कर रहे हैं, बाइक यूज़ कर रहे हैं, स्कूटी यूज़ कर रहे हैं, उनको थोड़ा चल के यूज़ कर लें। एक दो किलोमीटर के लिए कोशिश करें, आप वाहन यूज़ ना करें, आप चलें, तो उससे भी काफ़ी हद तक हम इनको प्रिवेंट कर सकते हैं।
इस तरह के रोगियों में फिजियोथेरेपी से कोई फायदा पहुंच सकता है क्या?
जी बिल्कुल। एक बार जब पेशेंट को पैरालिसिस हो जाता है कि हमारा मेन एम तो क्या है स्ट्रोक में, पैरालिसिस में उसको बचाना है कि पैरालिसिस हो ही ना। एक बार हो गया है तो उसकी मांसपेशियां और उसकी नसें टाइट हो जाती हैं, जिसको हम स्पास्टिसिटी कहते हैं। उसके लिए फिजियोथेरेपी का डेफिनेट रोल है। फिजियोथेरेपी कम से हमें छः महीने से एक साल करानी पड़ती है, ताकि जो उसकी, आपने देखा पैरालिसिस के पेशेंट के हाथ पैर जैसे अकड़ जाते हैं, तो उनको प्रिवेंट करने के लिए, ताकि उसमें स्पास्टिसिटी के कारण में डिफॉर्मिटीज ना आ जाएं, और उस कारण से हम लोग उनको फिजियोथेरेपी के लिए एडवाइस करते हैं। और फिजियोथेरेपी लंबे टाइम चलती है, छः महीने से एक साल करा लेनी चाहिए।
डॉक्टर मन्जेश राठी जी एक प्रसिद्ध न्यूरोलॉजिस्ट के साथ साथ एक समाज सेवक भी हैं, तो आज हम इनसे जानना चाहेंगे कि आप इसके साथ साथ में और किस तरह की सामाजिक क्रियाएं करते हैं।
देखिए, जब ऊपर वाले ने सक्षम बनाया है हमें या जिस भी आदमी को, मेरा मानना है उसको थोड़ा बहुत काम अपनी सोसाइटी के लिए हमेशा करते रहना चाहिए। पहली बात तो जैसे मैं चिकित्सक हूँ तो मेरे लिए सबसे आसान क्या है, कोई पेशेंट अगर गरीब है, पुअर है, तो उसके लिए हम ओपीडी फीस कंसल्टेशन जीरो कर देते हैं, वो फ्री ओपीडी कंसल्टेशन लिखा सकता है। उसके लिए एडमिशन्स के लिए जैसे पेशेंट को बहुत दिक्कत पड़ती है कि हॉस्पिटल में एडमिशन के लिए खर्चे बहुत पड़ते हैं, ऐसे पेशेंट को हम एडमिशन फ्री कर देते हैं, या वो जैसा चाहे कि साहब मैं आपका, जैसे कि मैं दस परसेंट खाली दे पाऊँगा, बीस परसेंट दे पाऊँगा, मैं पूरा अमाउंट नहीं पे कर पाऊँगा, तो जैसा भी पॉसिबल होता है हम उसके लिए कर देते हैं। फ्री बेड भी कर देते हैं उसके लिए, डाइट्स फ्री कर देते हैं। तो ये तो चिकित्सा के लिए हुआ। फिर कुछ ऐसे आ, हम लोग थोड़े एजुकेशन सोसाइटीज़ भी चलाते हैं, तो जो मेधाविक स्टूडेंट होते हैं, जो मेरिट स्टूडेंट होते हैं, उनको उसमें हेल्प कर देते हैं। कुछ खिलाड़ी होते हैं तो उन बेचारे गरीब परिवार से होते हैं, गाँव से होते हैं, तो उनको उनका आने जाने का टिकट की व्यवस्था कर देते हैं, जहाँ उनका कैंप लगता है वहाँ पर उनके खाने की व्यवस्था, रहने की व्यवस्था, ताकि उसको इस अभाव से वो ऐसा ना हो कि मैं पढ़ नहीं पा रहा या मैं खेल नहीं पा रहा, ये दिक्कत उसमें ना आए। तो हम लोग कोशिश करते हैं हर साल दो तीन नए स्टूडेंट्स को अडॉप्ट करके उनको इंजीनियरिंग में एडमिशन कराया, चार साल उनकी फ़ीस दी ताकि वो पढ़ पाएँ, उनको हॉस्टल अकोमोडेशन दिलाए। उनको पेशेंट्स के लिए हम जितना फ्री पॉसिबल है वो कर सकते हैं जो पुअर पेशेंट्स हैं। और बाकी जो भी समाज के लिए जो बेस्ट पॉसिबल हो सकता है, कोई मैरिज है तो माना कोई लड़की है, माँ बाप नहीं है, तो हमने एक सोसाइटी बना के रखी है, उसमें सब लोग मिलके हेल्प कर दें। तो जितना बन सकता है ऊपर वाले की जितना गुंजाइश होती है हम लोगों की, हम पूरा सहयोग करने की कोशिश करते हैं।
कोई एक ऐसा संदेश जिससे इस बीमारी को शुरुआती दौर में ही इसमें रोकथाम की जा सके, इसमें बचाव किया जा सके।
आ, सबसे ज़रूरी मैं अगर आपसे एक एक चीज़ कहूँ तो मैं ये कहूँ, आप फिजिकली एक्टिव रहिए, आप एक से दो घंटे की वॉक रोज़ कीजिए, आप चलिए, ठीक है। आप जो है फास्ट फूड खाना, नशे की चीज़ें खाना, ये सब अवॉइड करें। ओवर ईटिंग बंद कर दी जाए। सेंट्रल ओबेसिटी, जो पेट की ओबेसिटी है वो घटा दी जाए, क्योंकि पेट की ओबेसिटी से हज़ारों बीमारी पैदा होती हैं। इन सब पे हमें ध्यान रखना है और खुश रहें। और जीवन में एक मेरा संदेश है, आजकल जो हमारी नई जनरेशन है वो बहुत सारी टेंशन है, कमाने की टेंशन है, परिवार को पालने की टेंशन है, तो उतना स्ट्रेस में ना रहे। थोड़ा सा धीरे धीरे अगर हम मेहनत करेंगे हर चीज़ हमें मिलती जाएगी। ऐसा नहीं है कि मेहनत करेंगे कभी नहीं मिलने वाला, मिलने वाला है, पक्का मिलेगा, सौ परसेंट मिलेगा। मैंने आज तक कोई मेहनती आदमी को खाली नहीं देखा है। तो आप मेहनत करें, धीरे धीरे आप आगे बढ़ते रहें और अपने परिवार से मिल के रहें, आप सोशली सिक्योर रहें। देखिए, आप अपने परिवार के साथ मिल के रह रहे हैं तो एक तो आपकी टेंशन ये दूर हो जाती है कि मेरे बच्चों को कौन पढ़ाएगा, अगर मुझे नौकरी नहीं मिली तो क्या होगा, क्योंकि जो पारिवारिक जो आपस में एक दूसरे का है, इसको मैं सोशल इंश्योरेंस कहूँगा, जो एक टेक्निकल टर्म है जो आजकल हम लोग इंश्योरेंस कंपनी यूटिलाइज कर रही है। साहब हम आपको इंश्योरेंस दे देंगे, आपके मरने के बाद बच्चों का ये होगा और वो होगा। तो अगर हम परिवार में मिलकर रहें तो हमें ऑटोमेटिक इंश्योरेंस मिल रहा है। तो एक जो कंबाइंड फैमिलीज का जो पहले ट्रेंड था जो हमने छोड़ दिया है, वो हमें दोबारा उस पर आना पड़ेगा, ज़रूरी है। क्योंकि मैं आजकल युवाओं को देख रहा हूँ भटक रहे हैं, टेंशन में हैं कि साहब मैं, मैं मेरे मरने के बाद बच्चे कौन देखेगा, मैं कैसे कमाऊं, मैं दिन रात काम करता हूं, मेरे खर्चे ही पूरे नहीं होते। तो ये एक जो महत्वाकांक्षा है, दूसरे से कंपैरिजन ना करें। दुनिया में हर आदमी इंडिविजुअल बॉन्ड हुआ है, हर आदमी की अपनी अपनी क्षमताएं हैं, अपनी कैपेसिटीज़ हैं, हर आदमी का अपना मुकद्दर है। तो हमें अपने पे ध्यान दे के मेहनत करके अपने परिवार को पालना चाहिए, खूब आगे बढ़ने की सोच होनी चाहिए, लेकिन हमें मेहनती होना चाहिए, हमें फ्रस्ट्रेटिंग नहीं होना चाहिए कि साहब हमें क्यों नहीं मिल रहा। हमें ये कोशिश करनी चाहिए, आशावादी होना चाहिए, हमें भी मिल जाएगा, हम भी कर लेंगे, क्या प्रॉब्लम है, अभी कौन सी उम्र हो गई है, मेहनत करनी चाहिए बस हमें।
तो साथियों, ये थे हमारे साथ सीनियर न्यूरोलॉजिस्ट, प्रसिद्ध समाज सेवक डॉक्टर मन्जेश राठी जी का सभी दर्शकों की तरफ से, एबीपीएस टीम की तरफ से हम उनका हार्दिक स्वागत करना चाहेंगे, उनका अभिवादन करना चाहेंगे, उनको धन्यवाद देना चाहेंगे कि उन्होंने बड़े गंभीरता के साथ हमारे दर्शकों को अच्छा मैसेज देने का, एक बड़ा संदेश देने का काम किया, इस जिसकी वजह से हम लोग घर बैठ के इस बीमारी के बचाव के लिए प्रयास कर सकते हैं। इसी के साथ अगले कार्यक्रम में किसी अगले विषय पर फिर होगी मुलाकात। मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।